क्या अब IITSV Medical School को उपन करने वाली है और अगर इसका अंसर हाँ है तो इसमें admissions कैसे होंगे, admission होना कब start होंगे and इससे क्या फाइदा होने वाला है Video start करने से पहले अगर आप लोगर हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें and हमारे चैनल को सबस्क्राठ करें साथ में ही बेल आइकन को दबाना ना भूले हमारे आपडेट को सबसे पहले पाने के लिए इस कहानी की सुरुवात होती है IIT खड़गपुर से जिन्होंने एक Medical College को बना दिया है अपने IIT खड़गपुर के Campus में इस Institute का नाम है Dr. BC Roy Institute of Medical Science and Technology कहीं ना कहीं इसका जो लिंक है Medical College का ये लिंक टेकनोलोजी के साथ भी होता है मिन्स हम कह सकते हैं कि अब जो MBBS की पढ़ाई होगी उसमें टेकनोलोजी भी एड़ हो जाएगी और जब इस चीज में टेकनोलोजी एड़ होगी तो ये एक बहुती बड़ा बूम होने वाला है हाला कि अगर मैं बात करूँ तो MBBS की पढ़ाई में टेक्नलोजी का काफी रॉल पहले से भी इन्वाल्व था इस रॉल के चलते हैं अभी तक जो Medical Science है वो काफी हद तक ग्रोब कर चुकी है और आने वाले समय में एक नया बूम देखने के लिए मिलेगा और ये चीज काफी अपर हद तक जा चुकी होंगी जो कि ब्यॉंड इमेजिनेशन भी हो सकती है अब हम बात करते हैं BC Roy Institute of Medical Science and Technology इस कॉलेज में admission नीट के थुरू होगा और नीट 2024 में 100 seat add होने वाली है तो यहाँ पर बच्चों की पढ़ाई regular basis पर होना शुरू हो जाएगी जो कि first batch होगा वो 2024 से launch हो जाएगा आईए अब हम बात कर लेते हैं second IIT के medical college के बारे में तो ये second medical college IIT कानपुर के campus में open होने वारा है इसके लिए जो area को select किया गया है वो 30 acre area है और ये medical college के लिए funding भी start हो चुकी है जो इसकी सबसे ज़्यादा funding करने वाले इंसान है उनका नाम है राकेस गंगवाल जो के IIT कानपुर के alumini है एंड इसके साथ साथ co founder है Indigo Airline के तो इन्होंने around 100 करोर का funding दिया है इसके लिए इसलिए इस medical college का नाम पड़ा है गंगवाल Institute of Medical Science and Technology आला कि research करने के बाद कुछ ऐसा भी पता लगा कि जो ये medical school open होने वाला है IIT कानपुर का ये दो phase में अपने आपको completely established कर लेगा इसमें अगर मैं phase 1 की बात करो तो ये 3-5 यर में implement हो जाएगा और यहां पर एक medical college के साथ साथ एक hospital रन होना शुरू हो जाएगा इसके बाद अगर मैं phase 2 की बात करो तो phase 2 में इनका प्लान है कि ये लोग around 1000 बेंट का hospital एक grand hospital को start up कर देंगे तो ये आने वाले 7-10 यर में complete हो जाएगा तो जिन लोगों का doubt medical college तक था वो लोग अब इसको skip करके जा सकते हैं एंड जो लोग हमारी test series के बारे में जाना चाहते हैं वो लोग यहां रुक के हमारी test series के बारे में जान सकते हैं तो हम लोगों ने आप लोगों के launch किया है एक test series जो के इंडिया लेबल पे बहुत बड़ा test series होने वाला है यहां पे फिलहाल जो हमने main focus रखा हुआ है वो NEET के बच्चों पे and JE के बच्चों पे रखा हुआ है अब मैं कुछ इसके features की बात कर ले रहा हूँ आप किस तरीके से हमारी website को विजिट कर सकते हैं एंड हमारे application को विजिट करते हैं वो भी information में आपको आगे बताने वाला हूँ अब बात कर लेते हैं हमारे specification के बारे में यहां पे आप लोगों को मिलने बाले हैं chapter wise test चाहे वो chemistry, physics, biology, math कुछ भी हो आपको यहां पे chapter wise test मिल जाएंगे इसके साथ आपको minor test, major test, PYQ यह सारे के सारे test आपको एकदम free of cost मिलने बाले हैं हाला कि अगर आप चाहते हमारे paid membership को लेना तो आप paid membership भी ले सकते हैं हमारे plan शुरू हो जाते हैं 199 रुपीज से एंड अपनी basic need के हिसाब से आप अपने plan को select कर सकते हैं एंड इंडिया के top बच्चों के साथ अपने आपको complete भी कर सकते हैं यहां पे हम आपका personal analysis करेंगे test series के दौरान अगर आप लोगों को किसी भी तरह की कोई भी query होती है तो आप हमसे contact कर सकते हैं 73 004 5513 पर यहां पे आपकी सारी के सारी queries को हम personally discuss करेंगे and solve करने की कोसिस करेंगे एंड अगर आप हमारी test को देते हैं तो वहां पे आप लोगों का जो competition होने वाला है वो हमारे all इंडिया के बच्चों के साथ में होने वाला है करेंगे